Hello champions, welcome back to Let's Score100. दोस्तों, आज की ये वीडियो टॉपर्स के लिए नहीं है। आज की ये वीडियो मेरे उन साथियों के लिए है जिनके प्री बोर्ड में अच्छे मार्क्स नहीं आ पाए हैं या जिनको स्कूल वालों ने प्री बोर्ड में फेल कर दिया है। इसके साथ ही साथ इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कुछ साइकोलॉजिकल ट्रिक्स की हेल्प से padhai me man kaise lagayen इस बात को भी डिस्कस करेंगे, राइट। तो जिन साथियों के हमारे प्री बोर्ड्स में मार्क्स अच्छे नहीं आ पाए हैं, जितना उन्होंने एक्सपेक्ट किया था उतना नहीं आ पाए हैं, तो सबसे पहले इस टॉपिक पे चर्चा करते हैं और आइए देखते हैं कि इसके क्या-क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं। तो सबसे पहले जिन साथियों के प्री बोर्ड्स में अच्छे मार्क्स नहीं आ पाए हैं, इनको हम तीन कैटेगरीज में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं और इन तीनों कैटेगरीज के साथियों के लिए अलग-अलग सॉल्यूशंस हैं जिस पे अगर आप फोकस करेंगे, जिसको आप अप्लाई करेंगे तो आपको डेफिनेटली फायदा होगा, राइट। क्योंकि ये जो भी चीजें आपसे मैं शेयर करने जा रहा हूं वो सारी की सारी ट्राइड एंड टेस्टेड ट्रिक्स हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जिन साथियों के आउट ऑफ 80, जिन साथियों के आउट ऑफ 80 65 टू 70 मार्क्स आए हैं, मैं बोलूंगा ऐसे साथियों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर उनके 65 टू 70 आए हैं आउट ऑफ 80, तो फाइनल बोर्ड के exam में, बोर्ड के exam में उनके डेफिनेटली 78 टू 80 मार्क्स आ जाएंगे, राइट। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आपको कंप्लेसेंट हो जाना है, तैयारी रोक देनी है। अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं जिसके 65 टू 70 मार्क्स आए हैं, तो आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। एज ए स्कूल टीचर मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता सकता हूं, हम लोग जानबूझ करके ऐसा करते हैं। क्यों? क्योंकि कई बार ये देखने में आया है, अगर हम बच्चे को 80 मार्क्स में से अगर हम 75 या 78 मार्क्स दे देते हैं तो आप लोग कंप्लेसेंट हो जाते हो, यानी आपको लगता है यार अब तैयारी हो चुकी है, अब पढ़ने की जरूरत नहीं है। उसका बैड इफेक्ट ये होता है कि बोर्ड का जो फाइनल exam होता है, कईयों के उसमें मार्क्स 60, 65 तक आ जाते हैं, क्योंकि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं रह जाती, आप रिवीजन नहीं करते हो, क्योंकि प्री बोर्ड से बोर्ड के exam के बीच में लगभग डेढ़ दो महीने का अंतर आ जाता है, राइट। तो पहली कैटेगरी वालों के लिए तो ये हो गया। आप चाहें तो आप अपने, अ, किसी सीनियर को अगर आप जा-, जानते हैं तो आप उनसे बात करें जो इस कैटेगरी में आए हैं, जिनके 65 70 आए हैं board exam में, डेफिनेटली उनके केवल एक या दो नंबर ही कटे हैं। चलिए अब दूसरे कैटेगरी की बात करते हैं। दूसरे कैटेगरी में हमारे वो साथी आते हैं जिनको आउट ऑफ 80 प्री बोर्ड्स में 35 टू 40 मार्क्स मिले हैं। आपका जो बोर्ड का एग्जाम होगा उसमें आपको कम से कम 40 टू 50 मार्क्स मिल जाएंगे, अगर आप कुछ भी नहीं पढ़ोगे तब भी। लेकिन दोस्तों क्या हम केवल 40 टू 50 मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं? आउट ऑफ 80 अगर हमारे 40 टू 50 मार्क्स आ रहे हैं तो क्या हम उसी के लिए पढ़ रहे हैं? नहीं। ये नंबर लेके कहाँ जाएंगे, आपको स्ट्रीम भी तो नहीं मिलेगी, मन चाहे स्ट्रीम भी नहीं मिलेगी, राइट। अब आपके लिए थोड़ा सा मेहनत करना होगा, आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस तो करनी ही है, उसके साथ ही साथ आपको चैप्टर्स पे अपना कमांड डेवलप करना है, यानी चैप्टर्स को और ध्यान से अच्छे से आपको पढ़ना होगा, राइट। अब बात करते हैं तीसरी कैटेगरी की। तीसरी कैटेगरी में हमारे वो साथी आते हैं जिनको आउट ऑफ 80 बेसिकली 10 या 15 नंबर मिले हैं, राइट। ये सिचुएशन थोड़ा सा क्रिटिकल है, लेकिन ट्रस्ट मी अब भी आपके पास 40 टू 45 डेज हैं, चिंता की बात नहीं। अगर आपने साल भर नहीं पढ़ा है, ट्रस्ट मी अगर आप अब भी पढ़ना शुरू कर दोगे और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे, इसके साथ ही साथ अब आपके लिए जो स्ट्रेटजी होगी board exam को अप्रोच करने की वो अलग होगी। क्या करना है आपको, जो भी सब्जेक्ट आपको डिफिकल्ट लग रहा है या जिस भी सब्जेक्ट में आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आया है प्री बोर्ड के फर्स्ट राउंड में, आपको करना क्या है, सबसे पहले आप पेन और पेपर लेके बैठें और देखें कि जो रेशनलाइज्ड सिलेबस है उसमें क्या-क्या आ रहा है। फिर उसमें से ऐसे चैप्टर्स को आप चूज करें जिन चैप्टर्स में आपका इंटरेस्ट है या जो चैप्टर्स आपको इजी लगते हैं। पहले आप उन चैप्टर्स को तैयार करिए, याद करते जाइए और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते, याद करते जाते जाइए, समझते जाइए और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते जाइए, राइट। उसके बाद आपको क्या करना है, दूसरी कैटेगरी में आप ऐसे चैप्टर्स को देखो जो आपको टफ तो लगते हैं लेकिन उन चैप्टर्स के कुछ ऐसे पोर्शंस हैं जो आपको लगता है कि आप कर लेंगे, ठीक है। तो आपको इस तरीके से अप्रोच अपनाना है, उन चैप्टर्स की लिस्ट बना लो आप, है ना। और आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस जरूर करें, क्योंकि जब आप आंसर राइटिंग देखो, जब आप, आप में से ज्यादा लोग प्रॉब्लम, आ, मतलब आप में से ज्यादा लोगों के साथ प्रॉब्लम क्या होती है पता है, आप लोग पढ़ाई तो खूब करते हो, पढ़ाई में कोई कमी नहीं छोड़ते हो, मेहनत भी खूब करते हो, लेकिन आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते ही नहीं हो, है ना सच बात, ऐसा ही होता है ना। अगर आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कई बार क्या होता है, जब हम लोग पढ़ लेते हैं, पढ़ते समय या याद करते समय हमें लगता है सब कुछ आता है, लेकिन जब हम एक्चुअली आंसर लिखने बैठते हैं तो क्या होता है, लगता है अरे यार ये पॉइंट तो याद ही नहीं आ रहा, होता है ना ऐसा। अगर ऐसा होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, राइट। तो आपको क्या करना है, देखो दिमाग को भी आदत डालनी पड़ती है ना, न्यूरल पाथवेज बनते हैं। तो आपने आंसर तो याद कर लिया लेकिन लिखने की प्रैक्टिस कभी नहीं करी तो मार्क्स आपके कम आएंगे, आते हुए भी आप नहीं लिख पाओ। कई ऐसे स्टूडेंट्स को मैं जानता हूं कि उनकी तैयारी बहुत अच्छी थी, आंसर्स उनको क्लास में खूब आंसर देते हैं वो, लेकिन board exam में उनके मार्क्स कम आए, प्री बोर्ड्स में भी कम आए, क्यों? क्योंकि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस ही नहीं करते हैं। तो आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस जरूर करिए। मैंने एक बहुत ही अच्छी वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने सीबीएसई बोर्ड के 2020 एंड 2022 के बोर्ड की जो टॉपर्स थे उनकी आंसर शीट की एनालिसिस की गई है और हम लोगों ने ये सीखने की कोशिश की है कि एक टॉपर आंसर को कैसे लिखता है, जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगी, आप उसे जरूर देखें। चलिए now coming back to the second part of the video, ध्यान से सुनिए। अब देखिए सिचुएशन कैसी है। सिचुएशन ऐसी है, प्री बोर्ड का फर्स्ट राउंड का एग्जाम हो चुका है जिसमें मार्क्स कम आए हैं, तो उसकी वजह से आप लो फील कर रहे हो, राइट। पेरेंट भी थोड़े से नाराज हैं। हाँ, अब सिचुएशन क्या हो रही है, स्कूल वालों ने second round of pre board की डेट शीट पकड़ा दी हाथ में, बोर्ड के फाइनल एग्जाम की भी डेट शीट आ चुकी है और हर, हर रोज एक दिन कम ही हो रहा है, बढ़ नहीं रहा है। तो जाहिर सी बात है एक स्ट्रेस आता है, डिसअपॉइंटमेंट होती है, लगता है यार कोई तैयारी नहीं है। लेकिन ट्रस्ट मी, अब भी आज से भी अगर आप तैयारी करना शुरू करेंगे प्लान्ड वे में, अब भी आपके पास 40 से 45 दिन है। अगर आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे, मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूं जो प्री बोर्ड में जिनका रिजल्ट गड़बड़ हो गया, अब भी 40 से 45 दिन है, अगर आप अब भी कोशिश करना शुरू कर दोगे तो ट्रस्ट मी आपके पच-, आउट ऑफ 80, 50 टू 55 मार्क्स कहीं नहीं गए हैं। तो आज से आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए, राइट। अब जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कुछ साइकोलॉजिकल ट्रिक्स होती हैं जिसको यूज करके हम पढ़ाई में मन लगा सकते हैं। <clears throat> अब देखो एक सिचुएशन ऐसी है, जैसा कि हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि हर रोज एक दिन कम होता जा रहा है, आपको लगता होगा ढेर सारा सिलेबस है, कैसे होगा। अच्छा, ऐसा नहीं कि आपका नियत नहीं है पढ़ने की, आप पढ़ना चाहते हैं, आप टाइम, आपने टाइम टेबल भी बनाया होगा, लेकिन जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आधे घंटे बाद लगता है नहीं यार अब तो नहीं हो पाएगा, साल भर नहीं पढ़ा तो 2 महीने में क्या पढ़ लूंगा, होता है ना ऐसा। लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे मैंने बताया कि आप इजी चैप्टर्स की लिस्ट बना लीजिए, है ना, वो काफी यूजफुल होगा। चलिए अब इस बात की चर्चा करते हैं कि पढ़ाई में मन कैसे लगाएं। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती हैं जिसको करने के लिए हम आधी रात को भी तैयार रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, आप में से कुछ लोगों को गेम्स एंड स्पोर्ट्स में काफ़ी इंटरेस्ट होता है, कुछ लोगों को डांस में काफ़ी इंटरेस्ट होता है। मेरी एक, अ, स्टूडेंट है, मैं नाम तो नहीं रिवील कर सकता, लेकिन मैं आपको बताऊंगा, वो चाणक्यपुरी में एक दिल्ली का फेमस स्कूल है संस्कृति विद्यालय, उसमें वो पढ़ती थी। और उस स्टूडेंट का ये कहना था कि जब वो डांस कर लेती है तो वो she feels energised and fresh. अच्छा, इसमें सच्चाई भी है, क्योंकि जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो डोपामिन रिलीज होता है, सेराटोनिन रिलीज होता है, हैप्पी हार्मोन्स जिसको बोलते हैं, राइट। तो आप में से हर स्टूडेंट का कोई ना कोई एक फेवरेट एक्टिविटी होगा। किसी का डांस हो सकता है, किसी को हो सकता है म्यूजिक सुनना, किसी को हो सकता है फिल्में देखना। लेकिन हाँ, अब फिल्में थिएटर में जाके देखने का वक्त नहीं रह गया, ये गलती मत करना आप थिएटर में जाके फिल्म मत देखना। अभी इस पे आते हैं कि किसको कैसे अप्लाई करना है। और एक चीज से आप लोग और भी रिलेट करोगे कि हम में से सभी का एक, हर, हर व्यक्ति का एक ना फेवरेट फूड और ड्रिंक होता है कि जिसको you know खाने पीने के बाद मूड एकदम अच्छा बन जाता है और लगता है कि यार अब तो कुछ भी करवा लो, है ना। तो इन चीजों को हम, इन सब चीजों को कैसे यूज करते हैं, देखिए ध्यान से। करना क्या है कि रात में सोने से 10 मिनट पहले जो आपकी फेवरेट एक्टिविटी है आप उसके बारे में सोचिए कि जब आप उसको करते हैं तो आपको कितना मजा आता है। तो यही सोचते हुए आप सो जाइए सुबह। और हाँ, एक जरूरी चीज आप लोगों से शेयर करना था कि 6 से 7 घंटे की नींद जरूर लेनी है, अलार्म नहीं लगाना है, क्योंकि अलार्म लगाएंगे तो जो आपकी स्लीप साइकिल हो है वो डिस्टर्ब होगी, तो फिर आपकी नींद तो खुलेगी लेकिन आपको लगेगा कि 10 मिनट और सो लेता हूं। तो अलार्म नहीं लगाना है, अपने आप नींद खुलने दीजिए। हो सकता है पहले दिन आप 8 घंटे सो जाओ, लेकिन थोड़ा सा चांस लेना पड़ेगा। जब नींद खुले, जैसे ही नींद, अलार्म नहीं लगाना है, जैसे ही नींद खुलती है 6 या 7 घंटे के बाद फटाफट बिस्तर से बाहर आ जाइए। आपका दिमाग आपको यहां पे चीट करने की कोशिश करेगा हमेशा की तरह कि 5 मिनट और सो लेते हैं। यहीं पे ट्रैप है, आपको नहीं सोना है। आप 6 घंटे 7 घंटे की नींद घड़ी लग देख के सोइए। मान लो सपोज आप 9:30 सो रहे हो तो आपसे 9:30 मत काउंट करो, नींद आने में आधे घंटे लगते हैं, तो आप उसे टेन ओ क्लॉक काउंट करो कि मैं टेन ओ क्लॉक सोया था। ठीक है, 6 या 7 आवर्स की नींद काफ़ी है। अगर नींद आप पूरी नहीं लेंगे तो आप CONCENTRATE नहीं कर पाएंगे, राइट। फिर आप, अ, रेस्टलेस महसूस करेंगे, फिर आप टाइम टेबल कितना भी अच्छा बनाओ आप फॉलो ही नहीं कर पाओगे, राइट। तो करना क्या है कि अलार्म नहीं सेट करना है, जैसे ही 6 या 7 आवर्स के बाद आपकी नींद खुलती है तुरंत फटाफट बिस्तर से बाहर आइए। जो आपने फेवरेट एक्टिविटी प्लान कर रखी थी, सबके लिए अलग-अलग हो सकती है, उसको जरूर करिए। 40 मिनट्स, 30 टू थर्टी फाइव, फोर्टी मिनट्स, इससे ज़्यादा नहीं, अ, हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही क्रूशियल मोमेंट चल रहा है, टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है। उसके बाद बढ़िया नहा धो करके अच्छा सा ब्रेकफास्ट करिए। उसके बाद एक चीज़ से आप लोग रिलेट करेंगे, हम सभी का एक फेवरेट सब्जेक्ट होता है। तो आप जब स्टडी टेबल पे बैठ रहे हैं तो पढ़ाई की शुरुआत आप अपने फेवरेट सब्जेक्ट से करिए। किसी का फेवरेट सब्जेक्ट मैथ्स हो सकता है, किसी का साइकोलॉजी हो सकता है, किसी का इंग्लिश हो सकता है, किसी का पॉलिटिकल साइंस हो सकता है, किसी का एसएसटी हो सकता है। तो फेवरेट सब्जेक्ट को लेके बैठिए। 20-25 मिनट पढ़ने के बाद क्विकली आप स्विच कर जाइए उस सब्जेक्ट पे जो सब्जेक्ट आपका सबसे पीछे चल रहा है, और उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। जब आप पढ़ेंगे 15-20 मिनट के बाद, चूंकि उस सब्जेक्ट में आपको मजा नहीं आता, तो आपका मन बोलेगा यार बहुत हो गया, बंद करते हैं, अब कल पढ़ लेंगे, या अभी 2 घंटे बात करेंगे, थोड़ा सा चल के मोबाइल चला लेते हैं। यही ट्रैप है, इससे बचना है। क्या करना है आपको? आपको बोला कि कोई बात नहीं, केवल एक पेज और पढ़ लेता हूं, और कोशिश करिए कि जो आप पेज पढ़ रहे हैं उसे खूब ध्यान से पढ़िए, अंडरलाइन करिए, जो कीवर्ड्स है, की पॉइंट्स है, उसको हाईलाइट करते चलिए।
एक पेज पढ़ने के बाद मन तो यही बोलेगा चलो यार बस बहुत हो गया, लेकिन आपको, आप ये बोलो अपने मन को कि यार अब 30-40 मिनट पढ़ाई करी है या 15-20 मिनट पढ़ाई करी है, एक पेज पढ़ ही लिया, तो देखता हूं कि जो मैंने एक पेज पढ़ा है उसमें लगभग 10 पॉइंट्स निकल आएंगे या जो भी 8 पॉइंट्स निकल आएंगे, उसको लिख करके देख, देखता हूं कि मैंने जो इतना टाइम लगाया, मैंने, मुझे, मैंने नॉलेज कितना गेन किया। और आप लोग कभी भी टाइम देख के मत पढ़ो कि मैं तो 2 घंटे पढ़ा हूं, ये गलत क्राइटेरिया है। आप ये देखिए कि आपने जितना पढ़ा आपने उसको अपना बना लिया कि नहीं बना लिया। अपना बना लिया मतलब सपोज आपने एक पेज में 10 पॉइंट्स आपने पढ़े तो 10 पॉइंट्स में से कितना आपने अपने दिमाग में रख लिया, आप उस टॉपिक पे बोल सकते हैं या उस टॉपिक पे लिख सकते हैं, राइट। तो आपको करना क्या है कि आप देखो पढ़ाई यानी स्टडी टेबल से उठने से पहले आप देखो कि जो आपने पढ़ा है 10 पॉइंट्स उसको लिख करके देखने की कोशिश करो। तो जब पहली बार आप लिखने की कोशिश करोगे आप देखो केवल 4 पॉइंट आप लिख पाओगे या 5 पॉइंट लिख पाओगे या 6 पॉइंट लिख पाओगे। आपको डिसअपॉइंटेड नहीं फील करना है। आप बोलो कोई बात नहीं, अभी मैंने 15-20 या 30 मिनट लगा के पढ़ाई कर ही लिया है तो मैं 10 मिनट और लगाऊंगा और मुझे 10 के 10 सारे पॉइंट में लिख के ही उठूंगा। फिर एक बार क्विक रिवीजन करिए और फिर माइंड में रिकॉल करिए आइज क्लोज करके जो भी आपने पढ़ा है। फिर आप कॉपी पे लिखने की कोशिश करिए। आप देखेंगे कि पहली बार में अगर आपने 4 पॉइंट लिखा था तो दूसरी बार में आप 6 या 7 पॉइंट्स लिख लेंगे। तो आप अपने, अगर आप इतना कर पाते हैं तो आप अपनी पीठ थपथपाइए। आपको खुद अपनी पीठ थपथपानी है, आपको खुद अपने आप को एनकरेज करना है, कोई दूसरा नहीं आएगा। आउटसाइड मोटिवेशन लंबे समय तक नहीं चलती है, आपको खुद अपने आप को मोटिवेटेड फील कराना है, राइट। उसके बाद एक गलती आप लोग और क्या करते हो कि टाइम टेबल बना लेते हो कि भाई 8 से 10 घंटे पढ़ना है। गलत बात है। इस तरह का टाइम टेबल बना के अपने आप को परेशान कर लेते हो आप। 2 घंटा पढ़ने के बाद लगता है अरे यार अब तो पूरा दिन भर पढ़ना पड़ेगा, 8 से 10 ना, 8 से 10 घंटे नहीं पढ़ना है। अगर आप 5 से 6 घंटे, यानी अगर एक सब्जेक्ट को आप 45 मिनट्स पढ़ते हो और 15 मिनट्स लिखते हो, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बोली क्या कि जो सब्जेक्ट आप पढ़ते हो उसे लिख करके आप जरूर देखो, लेकिन आप नहीं तो आपको पता कैसे चलेगा जो आपने पढ़ा है आपको लर्न हो गया कि नहीं लर्न हो गया। तो what ever you study, पूरा का पूरा आंसर नहीं लिखना है, उसका कीवर्ड्स लिखने हैं। जो आपने पढ़ा है उसका कीवर्ड्स लिख के देखो, that is the only way to assure yourself कि जो मैंने पढ़ा है मुझे आ गया है, राइट। और एक चीज आपसे और शेयर करना चाहूंगा कि आप लोग जब पढ़ते हैं तो लंबे आवर्स के लिए नहीं पढ़ना है। 30 35 40 मिनट पढ़ लिया, एक ब्रेक लीजिए, जो आपका फेवरेट फूड खाइए या गाना सुनिए, कुछ ना कुछ एंटरटेनिंग एक्टिविटी करिए जिससे आप एंजॉय करते हैं। यानी पढ़ाई लिखाई फिर कुछ एंजॉयमेंट वाली एक्टिविटी, इस तरीके का रूटीन बनाइए कि पढ़ाई लिखाई फिर एंजॉयमेंट वाली एक्टिविटी, इस तरीके से करते हैं तो आप उबेंगे नहीं। नहीं तो आपको लगेगा कि board exam आपके लिए पनिशमेंट हो गया है। रिलेट कर पा रहे हैं ना आप लोग, ऐसा ही होता है ना। तो एंजॉय करने की कोशिश किया पढ़ाई को भी और फेवरेट एक्टिविटी को भी, है ना। लेकिन फेवरेट एक्टिविटी के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना है। ब्रेक ले लिया 10 मिनट का, 15 मिनट का, बस इससे ज़्यादा बड़ा ब्रेक नहीं लेना है क्योंकि बहुत ही क्रूशियल पॉइंट चल रहा है। अच्छा, इसी में अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि जो आपने पढ़ा है उसको लिखना तो है ही है। उसके बाद अगर आप 10th क्लास में हैं या 12th क्लास में, देखिए आपके नेबरहुड में अगर कोई 10th और 12th क्लास का दूसरा कोई स्टूडेंट है और आप दोनों के सब्जेक्ट सेम हैं, तो आप लोग पार्क में दो या तीन लोग, दो या तीन लोगों से ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर कुछ और होने लगेगा उस ग्रुप में, दो या तीन लोग हों और आप लोग टॉपिक डिसाइड करो कि यार ये टॉपिक हम लोग पढ़ के आएंगे और एक दूसरे का डाउट क्लियर करेंगे या, या एक दूसरे को उस टॉपिक पे डाउट क्लियर करेंगे या उस वही सेम टॉपिक तीनों लोग उसी सेम टॉपिक पे तीनों लोग लेक्चर देंगे, राइट। तो आप देखेंगे कि जब आप उस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपने दोस्त को कुछ समझा रहे हो तो आपको बहुत अच्छा फील होगा। आप करके देखिए, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि आपको कैसा लगा। ट्रस्ट मी, मैं एक टीचर होने के नाते मैं बता सकता हूं, जब मैं खुद पढ़ता था तो उतना अच्छा नहीं फील होता था, लेकिन जब मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं आज तो बहुत अच्छा फील होता है। ट्रस्ट मी, बहुत अच्छा लगता है। तो जो भी आप पढ़ते हैं उसकी प्रैक्टिस तो लिख करके जरूर करिए। उसके साथ ही साथ अगर दोस्त दूर रहता है तो उसे फोन पे आप उसे समझाए कि आज मैंने ये पढ़ा, तुझे कोई डाउट है तो मेरे से पूछ, करके देखिए। फिर आप मुझे चार पांच दिन बाद बताइएगा, आप कहेंगे नहीं सर ये वाली ट्रिक बहुत काम करती है। हाँ, लेकिन फोन पे बहुत लंबी बात नहीं करनी है क्योंकि टाइम बहुत क्रूशियल है। दोस्तों मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है, please subscribe Let's Score100 and video को लाइक करना मत भूलना, राइट। तो दोस्तों मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो के साथ जल्दी ही। Till then keep learning, keep scoring full marks, because if there is no learning, no marks. Thank you so much.